Hello dear ones, how are you all? I do hope that you all are doing really very well. मैं आप सभी का इंग्लिश वोकैब की क्लास में बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज बिल्कुल कम समय में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वर्ड्स हम बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से करने जा रहे हैं, आप अंत तक बने रहिएगा। सो बिना टाइम वेस्ट किए मैं आज की क्लास स्टार्ट कर रहा हूं। देखिएगा, सबसे पहले मैंने लिख रखा है इंटरनस। लैटिन वर्ड है इंटरनस, जिसका इंग्लिश में मीनिंग होता है इनसाइड, यानी अंदर। अगर इंग्लिश में जितने भी वर्ड हमें अंदर से रिलेटेड मिलेंगे तो सबसे पहले हमें इंटर देखने को मिलेगा। जैसे सबसे पहले आंतरिक बीमारियों के अगर डॉक्टर की हम बात कर लें तो उसको बोला जाता है इंटरनिस्ट। अपने आप में आंतरिक का मीनिंग क्या हुआ? इंटरनल। अगर हम बातचीत को सामने रखें इंटर से तो रहेगा इंटरैक्शन, कम्युनिकेशन। अगर कोई किसी को बचाना चाहे तो उसको बोलते हैं इंटरसीड, यानी बीच में आना, बीच में आना, अंदर आना, तो उसको बोलते हैं इंटरसीड। अगर अंतरिम बोलें, यानी कि दोष, अगर आप ये कह लीजिए कि अस्थायी रूप से अगर कोई अपॉइंट किया जाता है, जैसे कोई प्रेसिडेंट, कोई पीएम अपॉइंट किया जाता है या कोई सरकार होती है, तो उसको एंट्रीम बोलते हैं, यानी अस्थायी रूप से अंदर आना। अंतरिम हिंदी का वर्ड होता है, एंट्रीम उसको इंग्लिश में बोलते हैं। अगर दो व्यक्ति बात कर रहे हैं और उसके बीच में आप अचानक से बोल पड़ें तो उसको बोलते हैं इंटरजेक्ट। अगर हम अंतराल या गैप के बारे में बात कर लें तो क्या आएगा अंदर? इंटरल्यूड। अगर रिसेस की अगर हम बात कर लें तो उसको हम बोलेंगे इंटरवल, यानी मध्यांतर। अगर बीच में, बिल्कुल बीच में, जिसको मैंने मध्यवर्ती बोला, तो उसको हम बोलेंगे इंटरमीडिएट। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय की बात करें तो राष्ट्रों के बीच में आने वाला इंटरनेशनल। अगर दो शासनों के बीच में कोई वर्ड आएगा तो वो आएगा इंटररेग्नम। अगर हस्तक्षेप की बात करें, यानी दो व्यक्ति काम कर रहे हैं या आप काम कर रहे हो और कोई बीच में आकर के दखलंदाजी काम करता है तो उसको हस्तक्षेप करना बोलते हैं, यानी इंटरवीन करना। तो कि, देखिए कितने कम समय में हमने इंटर से बनने वाले जितने भी वर्ड थे जो इनसाइड को शो कर रहे हैं वो कर लिए हैं। आगे हम चलते हैं गाइने। गाइने एक ग्रीक टर्म है जिसका मीनिंग होता है वुमन, यानी महिला। महिलाओं से जुड़े हुए जितने भी वर्ड्स इंग्लिश में बन रहे हैं वो हम करेंगे। देखिए सबसे पहले महिलाओं के बारे में जो अध्ययन करे उसको बोलते हैं गायनेकोलॉजी। अगर महिलाओं के डॉक्टर की बात कर लें तो उसको बोलते हैं गायनेकोलॉजिस्ट।
अगर महिलाओं से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में, डिसऑर्डर्स के बारे में बात कर लें तो गायनक गायनेकोलॉजिकल, गायनेकोलॉजिकल एडजेक्टिव है, गायने गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम या आप बोल सकते हो डिसऑर्डर्स। अभी एक वर्ड साथ साथ और देखिएगा, लोगोस। लोगोस का मीनिंग होता है इंग्लिश में साइंस, एक ग्रीक टर्म है और हमें जितने भी इंग्लिश में वर्ड देखने को मिलेंगे उसके लास्ट में O L O G Y देखने को मिलेगा। इसका मीनिंग क्या हुआ? विज्ञान, साइंस। तो इससे बने हुए जितने भी हमारे वर्ड्स हैं, जो मेन वर्ड्स हैं वो कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं मानवता के विज्ञान की। मानवता के विज्ञान को बोला जाता है एंथ्रोपोलॉजी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सूक्ष्म जीव के विज्ञान की, जिसको बोला जाता है माइक्रोबायोलॉजी। अगर हम बात करें मनोविज्ञान की, उसको बोला जाता है साइकोलॉजी। अगर बोलें ज्ञान पद्धति शास्त्र, ज्ञान पद्धति शास्त्र, तो उसको बोला जाता है एस्पिटेमोलॉजी। अगर मौसम विज्ञान के बारे में हम बात करें तो उसको बोला जाता है मेट्रियोलॉजी। अगर पुरातत्व विज्ञान की बात करें, प्राचीन वस्तुओं के विज्ञान की बात करें, उसको बोला जाता है आर्कियोलॉजी। अगर अनुसंधान पद्धति के बारे में बात करें, कोई तौर तरीके के पद्धति के बारे में अगर हम बात करें तो उसको बोला जाता है मेथडोलॉजी। अगर पक्षियों के बारे में जानकारी रखने वाले विज्ञान के बारे में बात करें तो उसको बोला जाता है ऑर्निथोलॉजी। अगर हम किसी घटना चक्र के बारे में, कालक्रम के बारे में बात कर रहे हैं तो उसको बोला जाता है क्रोनोलॉजी। अगर हृदय रोग विज्ञान के बारे में हम बात करें तो उसको बोला जाता है कार्डियोलॉजी। अगर भाषा विज्ञान के बारे में बात की जाए, अब हम भाषा विज्ञान के बारे में अगर बात करें तो उसको बोला जाता है लेक्सिकोलॉजी। रोगों के बारे में समझ रखने के विज्ञान को हम बोलते हैं पैथोलॉजी। अगर आदर्श विज्ञान या आदर्श शास्त्र के बारे में अगर हम बात करें, आदर्शवाद के बारे में बात करें तो उसको बोला जाता है आइडियोलॉजी। अगर भूविज्ञान के बारे में बात करें तो उसको बोला जाता है जियोलॉजी। अगर जंतु विज्ञान, जीवों के बारे में हमें जानना हो तो उसको बोलते हैं जंतु विज्ञान और इंग्लिश में बोलते हैं जूलॉजी। अगर मूत्र रोग विज्ञान के बारे में हम बात करें तो उसको बोलते हैं यूरोलॉजी। अगर पारिस्थितिकी तंत्र या अपने पारिस्थितिकी तंत्र से मीनिंग हुआ, यानी हमारा पर्यावरण के साथ कैसा तालमेल है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो हम बोलेंगे इकोलॉजी।
और बायोलॉजी जो एक सब्जेक्ट के बारे में आपने सुना होगा। तो इस तरीके से बहुत सारे वर्ड जो हैं वो इंग्लिश में बनते हैं जिनके लास्ट में हमें O L O जी वाई देखने को मिलता है, जिसका मीनिंग होता है साइंस। तो उम्मीद करता हूँ जो वर्ड्स हमने किए वो आपको क्लियर रहे होंगे। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं ऑब्स्टेट्रिक्स। ऑब्स्टेट्रिक्स लैटिन लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मीनिंग होता है स्टैंड, स्टैंड ऑन ड्यूटी, यानी ड्यूटी पे खड़े रहना। तो सबसे पहले ऑब्स्टेट्रिक्स से हमारा वर्ड बना ऑब्स्टेट्रिशियन। क्या वर्ड बना? ऑब्स्टेट्रिशियन, यानी दाई या जो बच्चे को जन्म दिलवाने में मदद करे उसको ऑब्स्टेट्रिशियन हम बोलते हैं। अब एक वर्ड आप हमेशा इसमें ध्यान में रखिएगा, सीएन जो मैंने बोला, यानी अगर किसी भी वर्ड के लास्ट में आई सी आई ए एन हमें देखने को मिले, क्या मिले? आई सी आई ए एन देखने को मिले, तो इसका मीनिंग होगा एक्सपर्ट, यानी निपुण। किसी भी इंग्लिश वर्ड के लास्ट में अगर हमें आई सी आई ए एन देखने को मिले तो इसका मीनिंग होगा एक्सपर्ट, यानी निपुण। तो जो बच्चे को जन्म दिलाने में निपुण हो उसको क्या बोलते हैं? ऑब्स्टेट्रिशियन। ऑब्स्टेट्रिशियन यानी जो अपनी ड्यूटी पर खड़ी रहे उसको बोलते हैं मिडवाइफ। तो इससे बनने वाले जो वर्ड्स हैं वो हम कर लेते हैं, जैसे सबसे पहले फिजिशियन, उसके बाद में म्यूजिशियन, उसके बाद में मैजिशियन, उसके बाद इलेक्ट्रिशियन, देन तो मैथमेटिशियन, उसके बाद में पॉलिटिशियन, ऑप्टिशियन। तो इत-, इतने सारे वर्ड जो हैं हमारे, आ, हम सी आई सी ए आई एन से ही फॉर्म कर रहे होते हैं। आई हो, मिडवाइफ हो, जो बच्चे को जन्म दिलाने में मदद करे, उसकी जो प्रैक्टिस कर रहा हो उसको ऑब्स्टेट्रिक्स बोलते हैं। Thank you very much for your time. आज की क्लास में देखिए कितने कम समय में हमने कितने सारे वर्ड्स कर लिए हैं। Thank.